खबर देवगड से देवगड में गुरू शोभाग्य मदन गोशाला में गोमाता की बच्छरे सहीद पूजा अर्चना करके माताय अपने पुत्रों को तिलक लगा कर तलाई फोडने के बाद लड़ू का परसाद गोपालक को वित्रन करके बच्छ वारस पर्व मनाया है यानि पुत्रवान महिलाएं अपने पुत्र की मंगल कामना के लिए व्रत रखती है और पूजा करती है इस दिन गेहु से बने हुए पकवान और चाकु से कटे हुई सबजी नहीं खाये जाती है बाजरे या जुआर का सोग्रा और अंकुरी तनाच की कड़ी वसूखी सबजी बनाई जाती है महिलाओं सुबह गोशाला पहुँच गोमाता की विदिवत पूजा अर्चना करने के बाद घरो या सामुहिक रूप से बनी मिट्टी वगोबर से बनी तलईया को अच्छी तरह सजा कर उसमें कच्चा दूद और पानी भर कर उसकी कुमकुम मोली दूद धूप दी प्रजलित कर पूजा अर्चना करती है और बच्छ बारस की कहानी सुनी जाती है महिलाओं द्वारा सुबह गोमाता की विदीवत पूजा अर्चना करने के बाद घरो या सामुहिक रूप से बनी मिट्टी वगोबर से बनी तलईया को अच्छी तरह सजा कर उसमें कच्चा दूद और पानी भर कर उसकी कुमकुम मोली धूप दी प्रजलित कर पूजा करत